Hello friends, welcome back to another blog. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे, अपनी स्टडी को मज़े में कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज का ब्लॉग मॉर्निंग से स्टार्ट हुआ है। सबसे पहले मैं ब्रश कर लेती हूँ और उसके बाद चलते हैं अपने किचन की तरफ और किचन में बनाते हैं गर्मा गर्म चाय और चाय के साथ अपनी मॉर्निंग को स्टार्ट करते हैं और साथ ही साथ अपनी स्टडी को भी स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की मॉर्निंग है वो चाय के नाम है। अक्सर करके मेरी मॉर्निंग <laughs> चाय के नाम ही होती है क्योंकि मैं मॉर्निंग में चाय पीने की मुझे आदत है गंदी वाली, लेकिन हाँ अब गर्मियाँ आ गई हैं तो मैं उसे छोड़ूंगी। और यहाँ पर मैं स्टडी का फर्स्ट स्लॉट स्टार्ट कर दी हूँ चाय पीने के बाद। यहाँ पर कर रही हूँ सबसे पहले मैं रिवीजन। जैसे कि रिवीजन बहुत ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट होता है अगर आप किसी भी चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। अगर आप रिवीजन नहीं करेंगे तो आप पीछे का सारा भूलते जाएंगे। एक बार आप तीन दिन पर डे कंटिन्यू आप किसी चीज़ का रिवीजन करिएगा। जैसे कि आज आप कोई किसी टॉपिक को करे हो तो तीन दिन कंटिन्यू उस चीज़ का रिवीजन करो, आपकी चीज़ें बहुत लॉन्ग टाइम के लिए स्ट्रॉन्ग हो जाएंगी। तो मैं अक्सर करके हमेशा रिवीजन ज़रूर करती हूँ। अब मैंने यहाँ रिवीजन कर लिया है। अब इसके साथ साथ मैं अब क्लास ले लूँगी क्योंकि मैं जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैं लेक्चर लेती हूँ और जो कि अभी लेती हूँ मैं चंदा क्लासेस इंस्टीट्यूट से, जहाँ से मैंने पेड कोर्स लिया हुआ है और करेंटली अभी मैं सुपर टेट की तैयारी कर रही हूँ। तो एक एक सिस्टर का यहीं पे क्वेश्चन था कि सिस्टर मैंने पेड कोर्स नहीं लिया है अभी और मुझे भी अभी सुपर टेट की तैयारी करनी है। तो देखो बहन, मैं आपको बता दूं कि ज़रूरी नहीं है कि हम हर चीज़ का पेड कोर्स खरीदें तभी हम किसी चीज़ को कर सकते हैं, उस चीज़ की तैयारी कर सकते हैं। जी नहीं, अभी यूट्यूब पर इतना अच्छा मटेरियल है कि हम किसी भी चीज़ का पेड कोर्स ना खरीद करके भी हम बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हम पढ़ सकते हैं। अगर आपने अभी तक सुपर टेट की तैयारी स्टार्ट नहीं की है तो आप सबसे पहले उसका सिलेबस निकालिएगा और सिलेबस में एक एक टॉपिक उठाइएगा और यूट्यूब पर आप सर्च करो। जिस टीचर का आपको समझ में आए, जिस टीचर का आपको अच्छा लगे, आप उन्हें फॉलो करिएगा उस सब्जेक्ट के लिए और आप अपने सेल्फ नोट्स ज़रूर बनाइएगा। मैं आपको एक एडवाइस ज़रूर दूंगी कि आप सेल्फ नोट्स ज़रूर बनाना। तो फ्रेंड चलो अब आगे बढ़ते हैं। और मैं इधर उठ गई थी फिर उसके बाद लंच बनाने के लिए, और लंच बना रही हूँ मैं आज छोले और गर्मा गर्म रोटी। तो आप लोग भी आ जाइए। और फिर उसके बाद घर के जो बेसिक काम होते हैं, झाड़ू पोंछा, क्लीनिंग, वही जो कि मुझे करनी ही होती है, तो वो सारे काम करके फिर नहा धो करके और यहाँ पर आ गई मैं स्टडी करने के लिए। यहाँ पर मैंने सीक्वेंस से नोटबुक रख रखी है और इन पे मैंने लिख रखा है सब्जेक्ट, जिससे कि मुझे दिक्कत नहीं होती है। जिस सब्जेक्ट का मुझे लेक्चर लेना होता है मैं उसी सब्जेक्ट की नोटबुक आराम से मैं निकाल लेती हूँ। तो चलो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं पढ़ रही हूँ साइंस और साइंस में पढ़ रही हूँ मैं दांत, टीथ यानी कि। आपके लिए आज का क्वेश्चन है कि ह्यूमन दांत कितने प्रकार के होते हैं, तो कमेंट करके जल्दी बताइएगा। और जिसका फर्स्ट कमेंट होगा और जिसका सही कमेंट होगा आंसर मतलब कि, तो उसका मैं कमेंट पिन करूंगी, ठीक है। तो चलो फ्रेंड, जल्दी जल्दी से अपना हैंड नोट्स बना लेते हैं और देन आप लोगों से मिलते हैं।
तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा बिहार में कितनी बम्पर भर्ती आई है, है ना। तीन लाख, तीन लाख मायने रखती है। तीन लाख पद पर टीचर वैकेंसी आई हुई है। और KVS वालों के लिए भी उनका इंतज़ार ख़त्म हुआ, KVS वालों का भी रिजल्ट आना स्टार्ट हो गया है। और जैसे कि पहले टीजीटी पीजीटी वगैरह के हुए थे, उसके बाद पीआरटी का हुआ था, तो उसी सीक्वेंस से रिजल्ट भी आ रहा है। फिर फ्रेंड्स आफ्टरनून में मुझे हल्की सी भूख लगने लगी थी, तो मैं बनाना रखे हुए थे, बनाना लेके आई हूँ और खाती जाऊँगी और साथ ही साथ मैं स्टडी भी करती जाऊँगी। और अभी ले रही हूँ मैं इंग्लिश की क्लास। और फ्रेंड्स अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखो अब तो व्यूज़ भी आना बंद हो गए और लाइक तो खैर आते ही नहीं थे और व्यूज़ भी बहुत कम आ रहे हैं। आप लोग मेरी पूरी वीडियो नहीं देखते हो ना, तो प्लीज़ आप लोग मेरी पूरी वीडियो देखा करें, स्किप ना किया करें प्लीज़। और तो चलो फ्रेंड्स जल्दी से अपनी स्टडी कर लेते हैं। एंड फ्रेंड्स काफ़ी लोगों के क्वेश्चन होता है कि आपका बीटीसी का बैच कौन सा है, तो मेरा बीटीसी का जो बैच है वो सेवनटीन नाइनटीन वाला है। और उन वाले बैच की इतनी फूटी किस्मत है सीरियसली, उसके बाद से कोई वैकेंसी ही नहीं आई। उसके पहले वैकेंसी आती थी बीटीसी वालों के लिए, हर ईयर आती थी, लेकिन जिस साल से सेवनटीन वालों ने किया है उस बैच के बाद से तो कोई वैकेंसी ही नहीं आई। जो उनहत्तर हज़ार वाली आई थी उस वाले में हम लोग वैलिड नहीं थे और उसके बाद से तो कोई वैकेंसी नहीं आई। इतना बुरी किस्मत ली <laughs> हुई है हम लोगों की, क्या ही बोलें। खैर छोड़िए उन सारी चीज़ों को। तो I hope आप सब लोगों को इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा कि मेरा जो बीटीसी का बैच है वो सेवनटीन वाला है। अभी बैठी हूँ मैं इवनिंग में स्टडी करने के लिए और यहाँ पर कर रही हूँ मैं मैथ की प्रैक्टिस, क्योंकि आप लोगों को पता ही है कि मैथ की प्रैक्टिस मैं डेली करती हूँ कंटिन्यूसली। कभी सेवनटीन क्वेश्चन का टारगेट लेती हूँ तो कभी हंड्रेड क्वेश्चन का। आज मैंने सेवनटीन क्वेश्चन का टारगेट लिया है कि मुझे सेवनटीन क्वेश्चन करने हैं कंप्लीट, क्योंकि आज तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं थी तो आज मैं जल्दी सोने चली जाऊँगी और आज टाइम भी बहुत ज़्यादा हो गया है। तो जब भी हम किसी चीज़ की तैयारी करते हैं तो उसमें दो चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। अगर उस पेपर में अगर मैथ आने वाला है तो मैथ को डेली आपको करना है एंड साथ ही साथ आपको डेली रिवीजन करना है। ये दो चीज़ें तो बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट होती हैं। और उसके बाद मैं अब डिनर कर रही हूँ और डिनर के टाइम पे ही मैं थारी बिजली, आप लोगों को पता ही होगा, इंटरटेनमेंट चैनल है, तो मैं वो देख रही थी। और फ्रेंड्स इस ब्लॉग का यहीं एंड कर रही हूँ। I hope आप लोगों को पसंद आया होगा।